Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं a new five kingdom classification. Okay, तो जैसे कि स्टूडेंट्स हमने पढ़े थे पिछले वीडियोस में कि five kingdom classification दिया था वाइटेकर्स बॉटनिस्ट ने, राइट, बट उसमें भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स थी एंड उसके लिए एक नए सिस्टम की, नए classification की जरूरत पड़ी। हालांकि ये इतना पॉपुलर नहीं था, बट स्टिल एक नया हमको classification चाहिए था, उसका नाम दिया गया a new five kingdom classification. इसको किसने दिया? So the scientist Margulis and the Schwartz ने दिए थे इन द ईयर ऑफ 1982। उन्होंने प्रेजेंट किया था modified version of the Whittaker's classification. Okay students, हालांकि उन्होंने इस classification में फाइव किंगडम्स को ही दिखाया है, बट उसको थोड़ा सा रीअरेंज किया टेक्सास को एंड इवोल्यूशनरी बेसिस को। ओके, एंड जो आउटलाइन थी इस classification की वो हम डायग्राम से देखेंगे। इस टॉपिक के लिए थ्योरी कुछ नहीं है, सिर्फ डायग्राम से स्टूडेंट्स आपको डिफ्रेंशिएट करना है कि क्या डिफरेंसेस हैं। ओके, तो हम यहाँ पे बेसिकली तीन डायग्राम्स देखने वाले हैं, चलिए वन बाय वन देखते हैं। तो जो न्यू five kingdom classification है उसको नाम दिया गया है five kingdom classification of Margulis and the Schwartz. Okay, यहाँ पे क्या किए, सबसे बड़ा डिफरेंस था कि किंगडम मोनेरा के बदले दे दिए उसको नाम kingdom prokaryotes. Okay, and kingdom Protista के बदले उसको दे दिए किंगडम प्रोटोक्टिस्ट। बाकी किंगडम फंजाई, प्लेंटेन, एनिमेलिया को एज इट इज रखा गया, कोई चेंजेस नहीं थे। अब यहाँ पे आपको दिख रहा है कि प्रोकैरियोट्स में क्या क्या इन्वॉल्व है। Blue green bacteria, okay, purple bacteria, other bacteria, gram positive bacteria, इस टाइप से सारे बैक्टीरिया इंक्लूड किए गए। प्रोटोक्टिस्ट में क्या क्या आते हैं देखते हैं, चलिए वन बाय वन देखते हैं इसको। Green algae, red algae, protozoans, mitochondria, chloroplast, slime moulds, oomycetes, brown algae, इन सबको इन्वॉल्व किया गया। ओके, फंजाई के अंदर फंजाई को ही इंक्लूड किया गया था। प्लांट्स के अंदर flowering plants, coniferous, cycads, ferns, club mosses, horsetails, mosses, इन सब चीज़ों को इन्वॉल्व किया गया। एंड किंगडम एनिमेलिया के अंदर arthropods, annelids, molluscs, round worms, sponges, cnidarian, flat worms, echinoderms, chordates को इन्वॉल्व किया गया। इनको ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हैं with the help of other diagram. चलिए सेकंड डायग्राम देखते हैं कि किस तरीके से मार्गुलिस एंड श्वार्ट्स ने इसको ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन किया है। देखा जाए तो डायग्राम में ज़्यादा कुछ एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं स्टूडेंट्स, आपको सिंपली डिफ्रेंशिएट करना है। ओके, बट स्टिल चलिए उसको वन बाय वन देखते हैं, समझते हैं। सो, इस न्यू five kingdom classification में क्या किया गया, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म थे तीन हिस्सों में बांटा गया। The very first is a prokaryotes, second is a eukaryotics and third is a viruses, जो कि नॉट सेल्यूलर थे। ओके, प्रोकैरियोटिक में क्या हुआ, उन्होंने बताया कि यहाँ पे सारे bacteria, cyanobacteria, autotrophic and heterotrophic and motile and non motile को इंक्लूड किया गया, जो कि अभी हमने डायग्राम में देखे थे। फिर उन्होंने वायरसेस को भी ओपन करके छोड़ दिया। देन यूकैरियोटिक में हमको क्लासिफिकेशन देखने मिलता है, that is Protoctista, fungi, Plantae and Animalia. Protoctist में क्या किया, ऐसे मतलब ऑर्गेनिज्म को रिसेंबल किया गया जैसे कि एंसेस्टर ऑफ प्लांट्स थे, एनिमल्स एंड फंजाई थे, includes algae, protozoa, slime moulds, oomycetes, early fungi जिसको हम बोलते हैं, उनको इंक्लूड किया गया। किंगडम फंजाई के अंदर heterotrophic, non motile, food is digested outside the body and products of digested absorb, यहाँ पे सब चीज़ों को ऐड किया गया। Why I am not going in depth students, क्योंकि ये सब चीज़ें मैंने आपको फाइव किंगडम में बता चुका हूँ। जस्ट माइनर से जो क्लासिफिकेशन में चेंजेस किए गए हैं वो सब यहाँ बताए गए हैं। ओके, तो वही चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं, आपको सिंपली इसको लर्न करना है, that is nothing to be explain. Okay, but again थोड़ा सा जो डिफरेंसेस है मैं उसको हाईलाइट करके बोलते जा रहा हूँ। जैसे कि फंजाई के अंदर हमने देखे कि हीटोट्रॉफिक थे, वो नॉन मोटाइल थे, यानी कि एक जगह से दूसरे प्लेस पे मोशन नहीं कर सकते, जा नहीं सकते। Food is digested outside the body and product of digestion absorb. यहाँ पे जो हीटोट्रॉफिक है तो दूसरों पे डिपेंड करते हैं तो उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं। ओके, किंगडम प्लांटे के अंदर प्लांट्स थे, वो ऑटोट्रॉफिक थे, खुद का खाना खुद बनाते हैं, नॉन मोटाइल थे, मतलब कि एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे मोशन नहीं कर सकते। किंगडम एनिमेलिया की बात करें तो यहाँ पे एनिमल्स थे, ये हेटरोट्रॉफिक होते हैं, मोटाइल होते हैं। Food is digested into the body before digestion, digestion हो उसके पहले ही जो भी आपका उनका फूड है वो इंजेस्ट करते हैं, खाते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए जो डिफरेंस उन्होंने किए हैं किंगडम प्रोकैरियोट एंड प्रोटोक्टिस्टा के अंदर, यहाँ पे आपको सिंपल सी बात है प्रीडोमिनेंटली यूनिसेलुलर ही मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे अगर आप kingdom fungi, plant and Animalia के अंदर देखेंगे तो आपको प्रीडोमिनेंटली मल्टी सेलुलर देखने मिलेंगे। ओके, इतना क्लियर है। अब इसको थोड़ा सा और डिस्क्राइब किया गया है कि सारे टाइप के जो फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया होते हैं उसको रखा गया है प्रोकैरियोट्स में, लेकिन प्रोटोक्टिस्टा के अंदर रखा गया है फोटोसिंथेटिक को, जैसे कि एल्गी वगैरह हो गए। इसके बाद kingdom Plantae, Animalia and fungi as it is थे। अब देखिए ये दोनों कैसे हैं, kingdom prokaryote and the kingdom Protoctista that are the unicellular, and ये जो है ये है मल्टी सेलुलर। ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। एक और डायग्राम है, चलिए उसको भी देख लेते हैं। इस डायग्राम में हम देखेंगे कि जो वाइटेकर्स का जो five kingdom classification था उसमें डायग्नोस्टिक जो फीचर थे वो क्या थे, डायग्नोस्टिक का मतलब क्या क्या इंप्रूवमेंट थे। ओके, तो यहाँ पे जो kingdom Monera, Protista, fungi, Plantae, Animalia, ये पांच किंगडम थे वाइटेकर्स के five kingdom classification के अंदर। तो यहाँ पे जो मोनेरा है उसको चेंज किया गया प्रोकैरियोट में, बाकी सारे जो थे वो यूकैरियोट थे। ओके, मोनेरा एंड प्रोटिस्टा के अंदर सिर्फ और सिर्फ यूनिसेल्यूलर थे। ओके, बाकी सभी में आपको मल्टी सेल्यूलर देखने मिलेंगे।
अब यहाँ पे एक और डिफरेंस है कि आपको फंजाई के अंदर जो है वो हमेशा क्लोरोफिल नहीं मिलेगा, लेकिन प्लेंटे के अंदर आपको क्लोरोफिल प्रेजेंट मिलेगा। एंड अगर किंगडम फंजाई एंड प्लेंटे की बात करूँ तो इन दोनों में आपको सेल वॉल हमेशा प्रेजेंट मिलेगी, लेकिन किंगडम एनिमिलिया की बात करूँ तो आपको वहाँ पे सेल वॉल एब्सेंट मिलेगी। तो इस तरीके से उन्होंने इसको और ज़्यादा मॉडिफाई करके और ज़्यादा स्पेसिफिक करके जो कन्फ्यूजन थे क्लासिफिकेशन को दूर कर दिए। किस तरीके से हर एक चीज़ को उन्होंने एक स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से बता दिया कि अब बस इन दोनों में यूनिसेलुलर ही होंगे एंड इन बाकी सब में मल्टी सेलुलर ही होंगे, देन प्रोकैरियोट होंगे एंड द यूकैरियोट होंगे। देन उन्होंने बताया कि ये नो क्लोरोफिल होंगे, ये क्लोरोफिल वाले ही होंगे इसके अंदर। देन इन दोनों में सेल वॉल प्रेजेंट होगी एंड इसमें सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होगी। तो बहुत स्पेसिफिक हो गया एंड कन्फ्यूजन के चांसेस जो प्रॉब्लम हो रही थी क्लासिफिकेशन में वो दूर हो गई। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से एक नया हमको five kingdom classification मिला। ओके, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।